हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में Aligarh Muslim University 2024 में जो भी स्टूडेंट एडमिशन लेना चाहते हैं या जो स्टूडेंट एडमिशन ले चुके हैं यानी पेमेंट कर चुके हैं, आज हम इस वीडियो में तीन से चार टॉपिक के बारे में बात करेंगे। नंबर एक ये कि आपका फिजिकल रिपोर्टिंग, नंबर दो क्लासेस कब से स्टार्ट होंगे, नंबर तीन हॉस्टल्स के बारे में, और भी कई सारे अपडेट्स आ रखे हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको यही कहना चाहूँगा, आपको गूगल पे जाना है और आपको सर्च कर लेना है AMU exam controller. जैसे ही सर्च करेंगे इस तरीके का टॉप पे लिंक आएगा, आपको इस लिंक पे क्लिक करना है और आप इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। याद रखिए अभी जो भी अपडेट आएगा जिस भी कोर्स का, मतलब अभी रिसेंट में देखा जाए तो 11th का और बीटेक वालों का, BSc नर्सिंग और उन सब का काउंसलिंग का फर्म लिस्ट फर्स्ट जारी है, उसमें कई सारे बच्चों ने एडमिशन भी ले लिया है। इसके साथ ही अभी नेक्स्ट बात करें तो बी ऑनर्स का जो है उसका आना है। तो थोड़ा सा पहले हम बी ऑनर्स के बारे में ही बात कर लेते हैं। डिस्प्ले ऑफ फर्म लिस्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो आप इसके इस, इस टाइप का आइकन इस पर आ जाएंगे। इसके बाद फैकल्टी ऑफ आर्ट्स पे क्लिक करेंगे। अभी तक देखा है तो इनका फॉर्म लिस्ट जारी नहीं हुआ है, अभी हम एक बार देख लेते हैं। तो ये आप शेड्यूल रहा था departmental course along with BA, BSc, BCom और एग्रीकल्चर का। इंपॉर्टेंट ये है कि अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो इनका जो फॉर्म लिस्ट फर्स्ट जारी होने का जो डेट है वो देख लीजिए, 17 जुलाई से 18 जुलाई। और आज आपका डेट क्या है? आज आपका डेट है 18 जुलाई। कई सारे स्टूडेंट परेशान है सर कि अभी तक आया नहीं, क्या होगा। आप बिल्कुल ही मत घबराइए, आज फॉर्म लिस्ट जारी होने का आज लास्ट यानी आज का डेट है, आज रात तक आपके फॉर्म लिस्ट फर्स्ट जारी हो जाएंगे, खासकर AMU B honours, BSc, BCom और डिपार्टमेंटल कोर्स का जो भी स्टूडेंट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किए हैं। तो मैं फिर से रिमाइंड कर दूं, आप सभी का फॉर्म लिस्ट फर्स्ट कितने देर में जारी हो सकते हैं, आने वाले पाँच से छः घंटे या मैक्सिमम दस से ग्यारह बजे रात तक आपका जारी हो जाएगा। आपका कल भी हो सकता है, मतलब ऐसा नहीं कि आज ही रिलीज़ कर सकता है, आपका कल भी जारी करे। तो थोड़ा सा लाइक कनेक्टेड रहिएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट ये है यहाँ पे कि BA, BSc, BCom और BSc एग्रीकल्चर, इसके साथ साथ डिपार्टमेंटल कोर्स, इन सब का मान कर चले कि आज से कल तक, कल भी हो सकता है, मतलब अभी अलग बात है, अभी इधर हॉलीडे हो गया था तो इस वजह से भी टाइम लगेगा, लेट होगा थोड़ा। आ, वैसे भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, अगर आपको एक दिन भी टाइम मिल जाता है पेमेंट करने का तो क्या ही है दिक्कत, आप तो पेमेंट कर ही लेंगे, क्योंकि आपको पेमेंट करने का मौका कब से दिया जा रहा है, तो 19 जुलाई से 21, 19 आपके पास टाइम है, 20 है एंड 21 है। तो अगर ये 19 तक पब्लिश भी करते हैं तो भी 20, 21 दो दिन आपको टाइम मिल जाएगा। तो फॉर्म लिस्ट फर्स्ट को लेकर जो था मैंने अपडेट दे दिया कि आपको पैसे रखना, इस बार ऐसा हो रहा है कि फॉर्म लिस्ट रेडी करने में, रिलीज़ करने में टाइम लगा रहा है। तो आगे का सीन अब मैं बता रहा हूँ कि जिस भी स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा उसको पेमेंट करना होगा, पेमेंट कैसे करना है इस पर हमने वीडियो बनाया, उसको देख लीजिएगा। इसके बाद अब हम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज़ों पर आते हैं बैक टू बैक।
अभी यहाँ पे हम दो चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो है काउंसलिंग पोर्टल पे चल लेते हैं, उसके बाद हम फिजिकल रिपोर्टिंग के बारे में बात करें, क्लास के बारे में बात करें। काउंसलिंग पोर्टल पे जैसे ही जाएंगे इस टाइप का डिटेल्स हो करेगा। हम एक स्टूडेंट का लॉगिन कर चुके हैं यहाँ पे, और अभी जैसे ही जब पेमेंट कर लेते हैं, आप समझिए जब पेमेंट कर लेते हैं तो स्टेटस पे कंप्लीटेड शो कर जाता है और जनरेट रिसिप्ट का ऑप्शन आता है, आईडी कार्ड का ऑप्शन आता है। तो आप पहले जनरेट जब पेमेंट करेंगे तो पहले जनरेट रिसिप्ट पे क्लिक करेंगे, उसके जस्ट बाद आपको आईडी कार्ड पे आ जाना। आईडी कार्ड पे जाएंगे तो आपको फ़ी स्लिप मिल जाएगा। आईडी कार्ड पे जाती है आपको फ़ी स्लिप मिल जाएगा। आप रिसिप्ट का ये आईडी कार्ड दोनों एक ही है, अलग नहीं है, पहली चीज़। दूसरी बात यह है कि दूसरा सबसे ज़्यादा जो डाउट्स है स्टूडेंट का वो है क्या, एडमिशन कार्ड का। तो आपको इस पर क्लिक करना लेफ्ट साइड पे, और यहाँ पे एडमिशन वाला सेक्शन पे जाइए, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे admission card, generate admission card का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए इस पर मैंने क्लिक किया, क्या कह रहे हैं, admission card shall be generated after hall allotment. इसका मतलब साफ है कि एडमिशन कार्ड तब जारी होगा जब तक आपका हॉस्टल अलॉटमेंट नहीं होगा। तो जहाँ तक 11th वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनका होपफुली ऐसा होगा कि पिछले साल ऐसा हुआ था कि गूगल फॉर्म फिल करा लिया गया था और उसके बाद इनका जो है एडमिशन कार्ड जनरेट हो गया था। लेकिन अब मैं बता दूं आपको कि आ, मतलब एक एक करके थोड़ा बता दे रहे हैं। 11th वाले जो कैंडिडेट्स हैं इनका आगे का सीन होगा कि इनका कभी भी अभी आया नहीं है, पहले तो घबराना नहीं है, पेशेंस रखना है। आने वाले 2 से 3 या 4 दिन या हफ्ते दिन के अंदर में आपका एक नोटिस आ जाएगा। उस नोटिस में ये होगा कि आपका क्लासेस को लेकर भाई आपका क्लास स्टार्ट हो गया, आप लोग क्लास ज्वाइन करिए। फिजिकल रिपोर्टिंग अभी नहीं आएगा, फिर से समझिए, पहले आपको क्लास स्टार्ट कराया जाएगा। तो may be with in a week जो है आपका क्लास का नोटिस आएगा। फिर उसके बाद क्लास ज्वाइन करने के लिए जब जाएंगे तो फिर आपका मामला हॉस्टल का आएगा। और उसके जस्ट जैसे ही जब क्लास स्टार्ट होगी उससे स्टार्ट हो, होने से पहले आपका हॉस्टल का नोटिस आ जाएगा कि भाई आप लोग जिस भी कैंडिडेट जिनका सिलेक्शन हुआ है वो लोग हॉस्टल का फॉर्म फिल करते हैं। हॉस्टल का फॉर्म फिल करने के लिए आपको एएमयू जाना पड़ेगा, एएमयू के कैंपस में जाना पड़ेगा, जो आपका डिपार्टमेंट है यानी अपने स्कूल वाले सेक्शन में, या वो नोटिस रहेगा डिपार्टमेंटल की ओर से नोटिस रहता है, उस डिपार्टमेंट में जा करके आपके हॉस्टल के पहले फॉर्मेलिटीज़ पूरा होंगे एंड then उसके नेक्स्ट डे से आपका क्लास स्टार्ट हो जाएगा। तो चीज़ें समझ में आ रहा होगा कि पहले जो 11th वाले कैंडिडेट हैं इनका हॉस्टल का मामला सॉर्ट आउट होगा, देन इनके क्लास स्टार्ट होंगे। हालांकि नोटिस बस तुरंत आ जाता है, मतलब जैसे अगर मान लीजिए क्लास का नोटिस आया तो उससे पहले आपका हॉस्टल का नोटिस आ जाता है। तो अब फिलहाल यहाँ पे क्या है, आपको वेट करना है, इंतजार करना है अभी नोटिस आने का, तब और जब तक ये क्लास का नोटिस है तब तक हॉस्टल का फॉर्मेलिटीज़ भी पूरा नहीं किया जाएगा। अब इसके बाद आते हैं B A, B S C, B com, B L L B, B tech, जितने भी कोर्स हैं इन सब के बारे में। इन सब के साथ भी यही होगा कि पहले जो है क्लास का नोटिस आ जाएगा और क्लास का सेपरेट नोटिस आते रहता है, जैसे आएगा इस चैनल पर आपको इन्फॉर्म किया, किया जाएगा। अभी तो बिल्कुल आराम से शांति से रहिए, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि जब आएगा तो हर किसी को पता चलेगा, आपको भी और मुझे भी, तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है। तो जितने भी स्कूलिंग के अलावा जो कोर्स है एएमयू में, उन सबका पहले क्लास का नोटिस आएगा, उसके बाद हॉस्टल के फॉर्मेलिटीज़ पूरे किए जाएंगे। हाँ, इस बार यह है कि थोड़ा सा अलग ही है कि एएमयू को जो हॉस्टल है वो कंप्लीट खाली खाली करा लिया गया है और अब हॉस्टल का प्रो, जो प्रोसेस है वो स्टार्ट भी कर दिया गया है। जो इंटरनल कैंडिडेट है उन लोग के लिए स्टार्ट करा दिया गया है। अब आप लोग के लिए, क्योंकि आप लोग न्यू स्टूडेंट हैं, तो उसके लिए सेपरेट नोटिस आएगा एंड then फिर आपको हॉस्टल का फॉर्मेलिटीज़ पूरा किया जाएगा। अब अब आप कई स्टूडेंट फिजिकल रिपोर्टिंग को लेकर कहेंगे, तो देखिए फिजिकल रिपोर्टिंग में क्या क्या डॉक्यूमेंट लगे उस पर हम एक वीडियो बना देंगे, लेकिन पहले मैं बता दूं कि फिजिकल रिपोर्टिंग की अगर हम बात करें तो उसको लेकर पहले नोटिस आएगा तब आपको फिजिकल रिपोर्टिंग, मतलब ये नहीं कि क्लास करने गए तो आपको फिजिकल रिपोर्टिंग हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं। और नॉर्मली ये देखा गया है कि पहले क्लास स्टार्ट हो गया, दो से तीन महीना क्लास चला, उसके बाद आपका फिजिकल रिपोर्टिंग का नोटिस आता है, उसके बाद जो है आपका सारा डॉक्यूमेंट सबमिट करने को कहा जाता है। तो इस चीज़ से थोड़ा सा दिमाग देख लीजिए ध्यान से इस बात को। बाकी अभी तो फ़िलहाल ये है, मैंने फिजिकल रिपोर्टिंग, हॉस्टल को लेकर और क्लासेस को लेकर बता दी ये तीन चीज़ें। इसके अलावा कई ऐसे कैंडिडेट्स होंगे जिनको एडमिशन कैंसिल कराने का सीन होगा, या फिर ऐसा होगा कि अभी किसी कोर्स में रहा वो बाद में कहना चाहे मुझे किसी और कोर्स में हो रहा उस कोर्स में ले लें, तो आप ले सकते हैं। लेकिन रहा सवाल फ़ी रिफ़ंड का, तो उसके लिए आपको कंट्रोलर जाना पड़ेगा एएमयू और वहाँ पे एप्लीकेशन देना पड़ेगा, तब आपका फ़ी रिफ़ंड होगा। ये प्रोसेस होगा अगर आप पहला। दूसरा, अगर आपको एडमिशन भी कैंसिल कराना है उस केस में भी कंट्रोलर ही जाना पड़ेगा, तभी आपका एडमिशन कैंसिल होगा। और हॉस्टल के लिए भी देखा जाए तो फिजिकल रिपोर्टिंग होगा, मतलब फिजिकल रिपोर्टिंग नहीं, मतलब हॉस्टल के लिए फिजिकली वहाँ पे जब जाएंगे और नोटिस आएगा तभी आपका ये सारा काम हो पाएगा। तो मेरे ख्याल से इस वीडियो में आपको फिजिकल रिपोर्टिंग, क्लासेस को लेकर और ये सारी चीज़ें। अच्छा, अब हमें बता दूं यूजी कोर्स वाले बैचलर में जिनका मास्टर्स में एडमिशन हो रहा है उनका होपफुली आप मानकर चलिए कि फर्स्ट अगस्त से आपके क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे। फर्स्ट अगस्त से आपके क्लास 90% चांस है कि स्टार्ट हो जाएगा। स्कूलिंग का विद इन अ वीक नोटिस आएगा और आपका विद इन अ वीक हो सकता है, ये दो से चार या पाँच दिन के अंदर में ही आपके क्लास स्टार्ट होने का नोटिस आ जाएगा। तो क्लास स्टार्ट होने का एक्सपेक्टेड नोटिस डेट मैंने बता दिया, फिजिकल रिपोर्टिंग को लेकर बता दिया कब नोटिस आता है, हॉस्टल को लेकर भी मैंने बता दिया। अब इसके बाद ये एडमिशन कार्ड के बारे में भी बता दिया कि जब हॉस्टल अलॉटमेंट होगा तभी आपका एडमिशन कार्ड जनरेट होगा और, और उसके बाद ही जो है इसी एडमिशन कार्ड की हेल्प से आपको जाना पड़ेगा। अच्छा, डॉक्यूमेंटेशन के तौर पर हम एक वीडियो डिटेल वीडियो बनाएंगे, उसको देख लीजिएगा। बाकी काउंसलिंग पोर्टल को लेकर चीज़ें मैंने समझा दिया। एक वीडियो हम बनाएंगे कि जिस भी कैंडिडेट के साथ मार्कशीट का जो इशू आ रहा है, यानी सर्टिफिकेट को लेकर इशू आ रहा है, उनका सॉल्यूशन क्या है, हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन के साथ हम आएंगे, एक वीडियो बनाएंगे, आप घबराइएगा नहीं। बाकी इधर जो भी अपडेट आएंगे आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। Thank you. At the end में बताते चलें, फ्रेश बैच स्टार्ट हो रहा है। अगर आपका इस बार सिलेक्शन नहीं हो तो अगली बार की तैयारी कीजिए और आपका ज़रूर होगा, हम आपके साथ ज़रूर अच्छे से काम करेंगे।